बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel Cook with Aqeela Yameen. आज मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी aloo के समोसों की Recipe. तो ये सनफ्लावर शेप में मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। तो आइए Recipe बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आइए Recipe बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले मैंने दो कप मैदा लिया है और उसे छान कर एक बाउल में डाल दिया है। अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ नमक वन टीस्पून, अजवाइन मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून। अब इन्हें मैं मैदे में मिक्स कर लूँगी इस तरीके से। मैंने फोर टेबल स्पून घी लिया था, उसे मैंने मेल्ट कर लिया था, तो वो मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। अब मैं घी को मैदे में अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। तो घी अच्छी तरीके से मैदे में मिक्स हो गया है। इसकी पहचान ये है कि अगर आप मैदे को उठाकर इस तरीके से हाथ में मुट्ठी बनाएंगे तो ये इसी तरीके से सेट हो जाएगा। अब मैं इसके अंदर पानी ऐड कर रही हूँ। तो पानी मैं थोड़ा थोड़ा करके ऐड करूँगी और अच्छी तरीके से इसको हाथ की मदद से नीट करूँगी। लेकिन याद रखिएगा कि पानी हम थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे क्योंकि हमने डो को हार्ड रखना है। अगर हम एक साथ ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे तो डो नरम हो जाएगी और समोसे हमारे अच्छे नहीं बनेंगे, क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो जब डो अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है तो मैं इसे इस तरीके से नीट कर लूँगी। आप देख सकते हैं कि मैं हाथों की हेल्प से इसको किस तरीके से नीट कर रही हूँ, ऐसे, इस तरीके से। और आप ये भी देख सकते हैं कि ये डो कितनी हार्ड है। तो ये हार्ड ही होनी चाहिए, हमें डो को नरम नहीं रखना। तो ये डो अच्छी तरीके से नीट हो चुकी है। अब मैं इसे एक बाउल के अंदर रख दूँगी इस तरीके से। अब ब्रश की हेल्प से मैं इसके ऊपर मेल्टेड घी लगा रही हूँ। अब मैं इसको कवर करके आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख दूँगी। तो जब तक हम समोसे की फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक पैन में three tablespoon cooking oil add किया है। तो ये जब ज़रा सा हीट अप हो गया है तो अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ साबुत ज़ीरा one and half tablespoon. अब मैं इसको लाइट ब्राउन कर लूँगी।
अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ एक अदद बड़ी प्याज, जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया था, जैसे हम ऑमलेट के लिए प्याज को काटते हैं उसी तरीके से। अब मैंने इस प्याज को एक दो मिनट तक पकाया है तो ये बिल्कुल हल्की सी ट्रांसक्यूलेंट हो गई है। अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ कुटी हुई लाल मिर्चें हाफ़ टेबल स्पून, साबुत धनिया मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून, जिसे मैंने भूना था और फिर उसे कूट लिया था। अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर वन फोर्थ टी स्पून, पिसी हुई लाल मिर्चें मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून, नमक मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून। आप अपने जायके के हिसाब से भी नमक ऐड कर सकते हैं। अब मैं इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर रही हूँ, एक दो मिनट तक पकाऊंगी। तो मैंने चार मीडियम साइज़ के aloo लिए थे और उन्हें मैंने बॉईल कर लिया था और उनको मैंने हाथों की मदद से इस तरीके से मैश कर लिया था। मैशर की हेल्प से मैंने इसे मैश नहीं किया था क्योंकि मुझे ये बिल्कुल बारीक नहीं करना था। जैसे हम समोसों में aloo यूज़ करते हैं जो थोड़ा थोड़ा मोटा होता है, उसी तरीके से मैंने किया है। अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ हरी मिर्चें तीन अदद, जिन्हें मैंने बारीक चॉप कर लिया था। हरा धनिया मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ आधी गड्डी, इसे भी मैंने बारीक काट लिया था। तो ये मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है। तो जो मैंने डो रखी थी सेट होने के लिए, तो ये आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो चुकी है। तो अब मैं इसके पोर्शंस बना लूँगी इस तरीके से। तो मैंने थोड़ा सा फ्लावर डस्ट कर लिया है और अब जो मैंने पेड़े बनाए थे उसमें से एक पेड़ा लेके मैं उसे बेल लूँगी इस तरीके से। कोशिश कीजिएगा कि जितनी ज़रूरत हो उतना ही फ्लावर की डस्टिंग कीजिएगा, बहुत ज़्यादा मत कीजिएगा। तो जितनी नॉर्मल रोटी होती है उससे थोड़ी सी मोटी रोटी बनाई है मैंने इसकी। तो मेरे पास कटर छोटे थे, बड़ा नहीं था। तो जो मैनुअल पंप आता है जो हम पानी के कैन में यूज़ करते हैं, तो मैंने ये उसके ऊपर का कवर लिया है, आपको दिखा देती हूँ मैंने ये यूज़ किया है।
तो आप कोई भी बड़ा स्टील का गिलास या फिर स्टील का कटर वगैरह यूज़ कर लीजिएगा, जो आपके पास अवेलेबल हो आप उससे इसे काट लीजिएगा।
तो ये मैंने चार पीस काट लिए हैं इसमें से। अब जो ये एक्सेस बचा है इसे हम दोबारा से डो में शामिल कर देंगे। तो ये एक पीस मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ। मैंने ये एक पीस के ऊपर थोड़ा सा aloo का बैटर लगाया है। अब जो इसकी एजेस हैं इनके ऊपर मैंने पानी लगा लिया है। पानी अच्छी तरीके से लगाना है ताकि ये पीस फ्राई करते हुए खुल ना जाए। अब मैं इसे कवर कर दूंगी एक दूसरे पीस से और बहुत हल्के हाथों से इसे प्रेस करूंगी साइड से। तो ये मेरे पास एक मोल्ड था छोटे साइज़ का, तो मैं इसकी कटिंग साइड यूज़ नहीं करूँगी, दूसरी साइड यूज़ करूँगी। तो मैं इसे रख के हल्का सा प्रेस कर दूँगी इस तरीके से। अब मैं एक नाइफ़ की हेल्प से इस पर कट लगा लूँगी इस तरीके से।
और पूरे राउंड पर मैंने इस तरीके से कट लगा लिए हैं।
तो अब मैं ये तीन तीन पीसेस को इस तरीके से पिंच करूँगी। तो आप ये देख सकते हैं कि ये फ्लावर की पेटल बन गई है। और इस तरीके से मैं सारी पेटल्स तैयार कर लूँगी। और इस तरीके से मैंने सारे पीस तैयार कर लिए हैं।
तो मैंने एक पैन में Cooking ऑयल को मीडियम हीट पर गर्म कर लिया है। तो फ्लेम को हम मीडियम पर ही रखेंगे, इसे हाई नहीं करेंगे वरना इस तरीके से ये जल जाएंगे। तो इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे और इनको मैं फ्लिप भी करती रहूँगी। और स्पून को मैं इस तरीके से चलाती रहूँगी ताकि ये एक जैसे गोल्डन ब्राउन हो जाए।
गोल्डन ब्राउन हो गए हैं तो मैं स्पून की हेल्प से इन्हें एक स्पाइडर में निकाल लूँगी ताकि एक्सेस ऑयल सारा निकल जाए इनका। तो अब मैंने इनको एक टिश्यू पेपर पे निकाल दिया है इस तरीके से। और इस तरीके से मैं ये सारे पीस फ्राई कर लूँगी। तो माशाल्लाह से आप देख सकते हैं कि aloo के समोसे तैयार हैं, लेकिन एक डिफरेंट शेप में, और जायका इनका उनसे भी ज़्यादा बेहतर होगा जो हम बाहर से समोसे ख़रीद के खाते हैं। इसको मैंने सर्व किया है दो चटनियों के साथ। तो ये दोनों चटनियों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ये मैं अपने चैनल पर बनाना सिखा चुकी हूँ। तो अगर आपको मेरी ये Recipe पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और आगे शेयर करना ना भूलिएगा। मुझे कमेंट करके भी बताइएगा कि आपको मेरी ये Recipe कैसी लगी। तो अगली वीडियो तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।